So hello and welcome back to channel. Okay, आज हम जो अपने DIY craft में यूज़ करने वाले हैं वो है एम्प्टी शेल ऑफ एग्स। आप अपने घर में एग्स का यूज़ करते होंगे और उनके शेल्स को फेंक देते होंगे, बट मेरे पास है बहुत ही इंटरेस्टिंग आइडियाज़। तो आज हम करेंगे इनको पेंट। सो, हमने पहले क्या कर लेना है, इनको वाइटिश पेंट कर लेना है कि वो थोड़ा सा और अच्छे से वाइब्रेंट हो, और वाइट कलर से क्या होगा कि जो बेस है वो बिल्कुल साफ हो जाएगा। सो, मैंने मतलब अपने एग्स को सुखाने के लिए रख दिया था और अब वो सूख गए हैं। तो मैं पेंसिल की हेल्प से इस पे कुछ एक जो मतलब फेशियल जो एक्सप्रेशन है वो ड्रॉ कर रही हूँ। आप अपनी मर्जी से, जैसे मैंने एक आपको पेबल आर्ट बताया था, लाइक स्टोन आर्ट, आप वैसे ही एग्स पे भी कुछ भी स्केचिंग कर सकते हो, कुछ भी ड्रॉ कर सकते हो। सो, मुझे बचपन से ही या मुझे बहुत टाइम से एंग्री बर्ड जो गेम आता है वो खेलने का बहुत ज़्यादा शौक है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। इसलिए फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने अपने पहले एग पे एंग्री बर्ड ही डिज़ाइन किया है, उसी का ही मैंने आज स्केच रेडी किया है। तो मैंने स्केच करने के बाद क्या किया, अपने एंग्री बर्ड को दे दिया है कलर। आप सबको पता है कि एंग्री बर्ड होता है रेड इन कलर, क्योंकि वो एंग्री रहता है, वो हमेशा ही गुस्से में रहता है, इसलिए हमने उसको कलर देना है रेड। तो आप मतलब क्योंकि जो एग है उस पर इतनी ज़्यादा जगह नहीं होती है, आपको बैकग्राउंड जो देना होता है, अगर आपका बिल्कुल ही मतलब जैसे कि ये देखिए जहाँ मैं ब्रश की हेल्प ले रही हूँ वहाँ पर आप उसी अपने स्क्रबर का भी हेल्प ले सकते हैं, अपने स्पंज का भी हेल्प ले सकते हैं। बट आज मेरे मूड में था कि मुझे बिल्कुल बारीकी से अपने एग को पेंट करना है, इसलिए मैं बिल्कुल ही शार्प पॉइंटेड अपना ब्रश यूज़ कर रही हूँ इसके लिए। ओके, तो हमारा जो एंग्री बर्ड है वो रेडी हो रहा है और मैं उसको दे रही हूँ रेड कलर। ओके, तो guys stay tuned. So here is eyes. Okay, one eyes, second eyes. और अब हमें क्या करना है, जब हम उसकी लिपसिंग करेंगे या जो हम उसका माउथ पार्ट जो ड्रॉ करने वाले थे वहाँ पर मैंने एक और आइडिया लगाया कि वो थोड़ा सा और थ्री डी लुक दे, इसलिए मैं यहाँ पे इसको पेंट ना करके आ, क्या करूँगी, यूज़ करूँगी पिस्ता शेल्स का। जो पिस्ता शेल्स आते हैं वो भी आगे से पॉइंटेड से होते हैं, थोड़े नुकीले टाइप के होते हैं, जैसे कि बीक होती है, चोंच, वैसा ही वो कुछ दिखता है। तो हमारा एंग्री बर्ड होता है, उसका भी जो आगे का फेस होता है या माउथ पार्ट लगा लीजिए, वो भी थोड़ा सा पॉइंटेड होता है। तो मैंने कोशिश की है कि मैं यहाँ पर क्या कर सकूँ, मतलब फेविकॉल की हेल्प से वो नहीं स्टक हो रहा था, नहीं चिपक रहा था, तो मैंने क्या यूज़ किया यहाँ पे, फेविक्विक। फेविक्विक की हेल्प से मैंने उसको चिपका लिया। नेक्स्ट आपने देखा होगा एंग्री बर्ड के साथ जो एक दो और मतलब उसके मेंबर्स होते हैं या एक दो और जो इमेजेस होती हैं, मैं उन्हीं को ही क्या करूँगी यहाँ पे मतलब पेंट कर लूँगी। ये ग्रीन कलर का होता है, मुझे इसका नाम एक्चुअली याद नहीं है, क्या नाम होता है मुझे नहीं पता है, इसलिए मैं क्या करूँगी इसको बिल्कुल डार्क ग्रीन पहले दे रही थी, लेकिन अब मैं इसको क्या करूँगी थोड़ा सा लाइट ग्रीन कलर से उसको पेंट कर लूँगी। तो आप भी ऐसे ही कुछ भी इमेज बना सकते हैं। मैंने उसमें पेबल में आपको बहुत सारे आइडियाज़ दिए थे। आप कोई भी फ्रूट, कोई भी मतलब इंसेक्ट या कोई वर्डिंग आप लिख सकते हैं, या कोई मतलब जो आपको पसंद है, जैसे आप कोई एनिमल, कोई फ्लावर, आप किसी भी चीज़ को पेबल पे और एग्स पे क्या है ड्रॉ कर सकते हैं। और उसी से आप क्या कर सकते हैं, मतलब colour, let's spread the colours in Holi. तो आप कलर स्प्रेड कीजिए। इसलिए मैं अब हमारी जो होली आ रही है तो उसी के लिए मैं हमेशा ही कलर्स का अपने क्राफ्ट में यूज़ कर रही हूँ। ओके, नेक्स्ट हम पिंक कलर यूज़ कर रहे हैं क्योंकि जो एंग्री बर्ड है उसके साथ एक जो फीमेल रहती है, मतलब जो एंग्री बर्ड है वो मेल है और जो उसकी <laughs> फीमेल है पार्टनर वो पिंक कलर की मैं यहाँ पर शो कर रही हूँ। ओके, तो अब हमने क्या किया है, उसी के एग शेल्स के साथ जो हमारा कार्डबोर्ड आता है जिसके ऊपर एग्स रखे जाते हैं, उन्हीं पे मैं इस तरह से आपको दिखा रही हूँ कि how to look. Okay, ये है हमारा final result, this is the result time. तो ये मैंने आपको पिछली वीडियोस में बनाना सिखाया था। अगर आप ये सब भी बनाना सीखना चाहते हैं, आप इसकी वीडियो देखना चाहते हैं, तो आप मेरी पिछली सारी वीडियोस चेक कर सकते हैं। इस पे मैंने आपको बताया था कि हम प्लांट ऑर्गेनाइज़र या फ्लावर के जो वॉश होते हैं, फ्लावर जो पॉट होते हैं, हम उनको कैसे बना सकते हैं। Okay guys, like, share and subscribe my channel. It's first try. Bye bye, फिर मिलते हैं एक अच्छी वीडियो के साथ।